आर्थिक मंदी और कोरोना लॉकडाउन के बीच करोड़ों लोगों की नौकरियाँ खत्म हुई हैं। इसकी तस्वीर अब नौकरी से जुड़े सरकारी पोर्टल पर ही दिखने लगी है। सिर्फ 40 दिन में उनहत्तर लाख लोगों ने नौकरी के लिए आवेदन दिया। बेरोजगारी के भयावह संकट के बीच प्रधानमंत्री मोदी ने पिछले महीने 11 जुलाई को इस पोर्टल को लॉन्च किया है। हालाँकि इतनी संख्या में लोगों ने नौकरियाँ मांगी हैं, लेकिन गिने चुने लोगों को ही नौकरी करने का अवसर मिल पाया है। बेरोजगारी की यह तस्वीर सिर्फ आंकड़ा भले ही लगे, लेकिन सरकार के लिए यह खतरे की घंटी होनी चाहिए। वैसे खतरे की घंटी तो centre for monitoring Indian economic यानी सीएमआईई के बेरोजगारी के आंकड़े से ही साबित हो गई। लेकिन यदि सरकार को गलतफहमी हो कि ये सिर्फ आंकड़े हैं और लोगों की बेरोजगारी कोई मुद्दा नहीं बनेगी, तो नौकरी के लिए बनाए गए सरकारी पोर्टल पर नौकरी मांगने वालों की यह संख्या नेताओं की नींद उड़ाने के लिए काफी है। अब इस सरकारी पोर्टल पर पिछले एक हफ्ते से नौकरी ढूँढने वालों की संख्या और जिनको नौकरी मिली है उनकी संख्या को देखिए। यह संख्या काफी कुछ कहती है। कौशल विकास मंत्रालय और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा अपने असीम पोर्टल पर डाले गए आंकड़ों के अनुसार पंजीकरण करने वाले उनहत्तर लाख प्रवासी श्रमिकों में से एक दशमलव उनचास लाख लोगों को नौकरी की पेशकश की गई थी, लेकिन केवल सात हजार सात सौ ही ज्वाइन कर सके। अगर देखा जाए तो लॉकडाउन के दौरान कंपनियाँ और दूसरे काम बंद होने से जितने लोगों की नौकरियाँ गई हैं, उसके हिसाब से नौकरी मांगने वालों की यह संख्या काफी कम है। सीएमआईई ने पिछले हफ्ते ही रिपोर्ट में कहा था कि अप्रैल से लेकर जुलाई तक एक करोड़ नवासी लाख वेतन भोगी लोगों की नौकरियाँ चली गई हैं। इन वेतन भोगियों में वे शामिल नहीं हैं जो गैर वेतन भोगी हैं, यानी दिहाड़ी पर काम करते हैं। ऐसे लोगों की संख्या तो काफी ज्यादा है। वेतन भोगी लोगों की नौकरियाँ जाना लंबे समय के लिए अर्थव्यवस्था पर असर को दिखाता है और यह भी कि अर्थव्यवस्था की हालत बहुत खराब है। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।